पूरिया जंब आपको सबको नमस्कार आज ओमिक्रोन की करोना के बढ़ते प्रभाव की वज़े से DDMA की मीटिंग हुई अभी थोड़े पहले एलजी साब की अध्यक्षता में और ओमिक्रोन का कितना असर हो सकता है उसके क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं हमें क्या-क्या स्टेप्स उठाने हैं इन सारी चीजों के ऊपर कई एक्सपर्ट्स को भी बुलाया गया था उनके साथ चर्चा हुई एक तो एक्सपर्ट्स ने ये बताया कि ओमिक्रोन फैलता बहुत तेजी से है बहुत जादा तेजी से फैलता है लेकिन इसके सिंटम्स बहुत माइल्ड है बुखार थोड़ा सा होता है बहुत माइल्ड सिंटम्स है इसमें होस्पिटलाइजेशन भी कम होता है और डेथ्स के भी काफी कम चांसे हैं सबसे पहले मैं दिल्ली के सभी लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि घबराने की बिल्कुल जरूर्ट नहीं है पैनिक करने की बिल्कुल जरूर्ट नहीं है पहली चीज तो जैसा मैंने कहा कि एक्सपर्ट कह रहे हैं बहुत माइल्ड है लेकिन अगर आपको अस्पतालों की जरूर्ट भी पड़ेगी दवाईयों की जरूर्ट भी पड़ेगी इसमें हमें यह लगता है एक्सपर्ट से भी आज हमने डीटेल में चर्चा की कि शायद सबसे ज़्यादा जरूरत पड़ेगी जो हो माइसोलेशन का हमारा प्रोग्राम है उसको और ज्यादा सुद्रड करेंगे तो तेइस तारिकों मैं दुबारा एक होम आइसोलेशन के ऊपर उसको पूरा रिव्यू करने के लिए मैं एक मीटिंग रखूँगा थाकि होम आइसोलेशन का हमारा प्रोग्राम जो हो सुद्रड रहे दूसरा अज़ एक निरने इंपॉर्टेंट निरने ये लिया गया कि अभी जितने भी केसिज कुछ दिन से केसिज बढ़ने लगे हैं जैसे पहले रोज आ रहे थे पंदरा केसिज बीस केसिज लेकिन कल सौ के पार कर गए सौ से ज़्यादा केसिज आये हैं ये केसिज कौन से हैं क्या ये ओमिक्रोन है या ये पुराने वाला वाइरस है नए वाला वाइरस है अभी तक केवल एरपोर्ट पे जो लोग आ रहे थे उनकी हम टेस्टिंग कर रहे थे अब हमने ये टेह किया है कि सारे जितने भी पॉजिटिव केस दिल्ली के अंदर निकलेंगे सब को हम जिनूम टेस्टिंग के लिए भीजेंगे कि हंडिर परसंट केस को ये टेस्ट करोना है तो ये कौन से वाला करोना है ये डिल्टा वाला करोना है कि ओमिक्रोन वाला करोना है ये आज निरने लिया गया इससे पता चलेगा कि दिल्ली के अंदर बढ़ रहे हैं केस तो ये कौन सा केस दिल्ली के अंदर बढ़ रहे हैं एक मेरी सबसे हाथ जोड के कर दिए ये यह जो बार-बार सरकार बोलती है मैं बोलता हूं आपको यह मैं अपने लिए नहीं बोल रहे हैं यह आप इकी भलाई के लिए लिए बोड रहा हूं और याप की इक स्वास्त के लिए बोड़ रहा हूं गिसे की निवेदन है सब लोगों से कि मास्क दुबारा पहना शुरू कीजिए केंद्र सरकार से मेरा निवेदन है कि अभी दिली में हमने लगबग 99 प्रतिशत लोगों को फर्स्ट डोज दे दी है 70 प्रतिशत लोगों को सेकंड डोज दे दी है हम चाहते हैं कि अब बूस्टर डोज अलाओ की जाए इस बारे में किंद्र सरकार परमिशन देता है तो मेरी किंद्र सरकार से निवेदन है कि जो जो लोग दो डोज ले चुके हैं उनको बूस्टर डोज देने की इजाज़त द सके हैं दिल्ली में अब हमारे पास पूरा इंफ्रसेक्टर है अगर बूस्टर डोज के इंदर सरकार अलाओ करेगी तो सबसे पहले हम अपने हेल्थ वरकर्स को दे देंगे और फिर बाकी जनता को बूस्टर डोज दे सकता हैं आज दिल्ली की कैबिनिट की भी मेटिंग यह एक दिल्ली टीचर इनवर्सटी बनाने जा रहे हैं इसका एक कानून लाया जा रहा है और उस कानून को आज दिल्ली की कैबिनिट ने मंजूरी दे दी आने वाले विधानसभा का जो भी सत्र होगा उसमें दिल्ली टीचर इनवर्सटी बिल को पेश किया जाएगा हमार इंटिग्रेटेड टीचर एडूकेशन प्रोग्राम होगा बारवी के बाद इसमें बीए बीएड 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 बीकॉम बीएड तो एक तरह से न्यू जेनरेशन टीचर इसमें तयार किये जाएंगे और जब बच्चे इस उनिवरस्टी में पढ़ रहे होंगे उनको दि प्रेक्टिकल ट्रेनिंग भी उनको बहुत अच्छे से मिलेगी और वो उनकी ठ्यूरेटिकल ट्रेनिग भी वहाँ पर लेंगे इसका एडमिशन जो है वो 2022-2023 का जो एकेडमिक सेशन है उसमें इसका एडमिशन प्रोसेस चालो होगा और एक तरह से यह सेंटर फॉर एक्स से सेंके साथ कॉलाबरेशन करेंगे इसमें रिसर्च होगी best teaching techniques के उपर research होगी बैं उमीद करता हूं कि इससे अच्छे teachers तैयार करने के दिशह में ये बहुत पर करंतीकारी कौदम थाबित होगा दिल्ली की cabinet ने अज एक और निर्णे नहीं एहम निर्णे लिया, अभी तक जब से करोना काल शुरू हुआ है, हम दिल्ली के अंदर लोगों को free में राशन दे रहे हैं, जो राशन कार्ड से अपना राशन लेने आते हैं उनको फ्री में राशन दिया जाता है वो पीरिड खतम हो गया था तो इसे छे महिने के लिए और बढ़ाया जा रहा है 31 मही तक अब दिल्ली में लोगों को फ्री राशन देने की सुविधा बढ़ा दी गई है 31 मही तक लोगों को फ्री राशन दिया है नमस्क्राइब